केला खाने के फायदे और नुकसान। दोस्तों, इस वीडियो में आपको केला खाने से क्या-क्या नुकसान होता है और क्या-क्या फायदा होता है, इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल आखिर तक जरूर देखना। चलिए सबसे पहले बताते हैं केला खाने के नुकसान क्या है। जिनका वजन ज़्यादा होता है उन्हें केला नहीं खाना चाहिए, क्योंकि इसमें कैलोरी की मात्रा ज़्यादा होती है और ये वजन बढ़ाता है। केला खाने से मसल्स कमज़ोर होती है क्योंकि इसमें प्रोटीन कम होता है। केले में फ्रक्टोज होता है, इसलिए ज़्यादा केला खाने से पेट में गैस हो सकती है। केले खाने से सिर दर्द या माइग्रेन बढ़ता है क्योंकि इसमें थायरामिन होता है। केला खाने से दांत संबंधित समस्याएं हो सकती है। केले एक शुगर की मात्रा अधिक होती है, इसलिए इसे ज़्यादा खाने से दंत संबंधित आपको समस्याएं झेलनी पड़ सकती है। अब चलिए आपको बताते हैं केला खाने के क्या-क्या फायदे हैं। केले में पोटेशियम होता है, इसलिए अगर आप वर्कआउट करते हैं तो इसे ज़रूर अपने रूटीन में शामिल करें। केला दिमाग की ताकत बढ़ाता है और इससे मेमोरी तेज होती है क्योंकि इसमें विटामिन बी सिक्स होता है। डिप्रेशन में भी केला खाना फायदेमंद होता है। इसमें अमीनो एसिड की मात्रा ज़्यादा होने की वजह से हार्मोन का लेवल सही रहता है और मूड भी अच्छा बना रहता है। केले में पोटेशियम होने की वजह से ये हार्ट की बीमारियों से बचाता है। गर्भावस्था में केला खाने से भी होता है फायदा। 740 महिलाओं पर किए गए एक अध्ययन से पता चला है कि इसमें मौजूद उच्च पोटेशियम के कारण जो महिलाएं इसका सेवन करती है वह स्वास्थ्य प्राप्त कर सकती है। केले के सेवन से गर्भावस्था के समय मधुमेह के समस्या को रोकने में मदद मिलती है। हड्डियों के लिए भी फायदेमंद है केला। केले में पाए जाने वाला कैल्शियम हमारे हड्डियों को मजबूत रखने में सहायक है। आंखों के लिए भी फायदेमंद है केला। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के अनुसार केला में विटामिन ए की कम मात्रा जरूर होती है, लेकिन यह हमारी आंखों की सुरक्षा, सामान्य दृष्टि बनाए रखने और दृष्टि में सुधार के लिए आवश्यक है। तो अब आप समझ गए होंगे केले खाने के क्या-क्या फायदे हैं और क्या-क्या नुकसान हैं। आप लोगों को यह जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।